पोएट्री की अपनी ज़बान होती है हर लैंग्वेज में। हम हिंदी में पढ़ें पोएट्री, अंग्रेज़ी में पढ़ें पोएट्री या किसी और भाषा में पढ़ें, हम सारे लफ्ज़ नहीं जानते। बहुत अच्छे भाषा के जानने वाले भी जो ये क्लेम करें कि वो हिंदी जानते हैं, वो कबीर की हर लफ्ज़ को नहीं समझ सकते या सूरदास की हर पंक्ति को नहीं समझ सकते। हमेशा लिटरेचर की अपनी ये एक लिमिटेशन होती है। कभी-कभी आपको डिक्शनरी में जाना पड़ता है, समझने में थोड़ा वक्त लगता है। तो मैं इसको उर्दू की लिमिटेशन नहीं समझ रहा हूँ, यहाँ से बात शुरू करता हूँ। मैं तीन हिस्सों में बात करना चाहता हूँ। एक हिस्सा जहाँ थोड़ा बहुत टच करने की ज़रूरत है मेरे ख्याल में रोमांटिसिज्म को और रियलिज्म को, कि ये हैं क्या चीज़ें। दूसरे मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा आप लोगों के लिए कवर कर दूँ उर्दू की हिस्ट्री और उसके साथ जुड़ी हुई पॉलिटिक्स को, जो हमारी लगभग 200 साल का इतिहास है इस पॉलिटिक्स का, जो उर्दू की और हिंदी के नाम से चल रहा है। और तीसरे में फिर रेवोल्यूशनरी पोइट्स जो रोमांटिक रियलिज्म का पार्ट रहे उर्दू ज़बान में, उर्दू भाषा में, उनको टच करना चाहता हूँ, जहाँ मैं एग्जाम्पल्स दे पाऊँगा। एक अदा मस्ताना सर से पाँव तक छाई हुई, उफ तेरी काफिर जवानी जोश पर आई हुई। ये एक घटिया शेर है। ये एक बहुत बड़े उर्दू शायर का, मुझसे पूछे तो बहुत घटिया शेर है। इससे और घटिया शेर कहे गए हैं, जैसे उनसे छीके से कोई चीज उतरवाई है, काम का काम है, अंगड़ाई की अंगड़ाई है। ये घटिया शेर घटिया शायर का है। पहला वाला घटिया शेर बहुत बढ़िया शायर का था, जिनको उस्ताद माना जाता है। अगर हम इन दोनों को देखें शेरों को, तो एक बात बड़ी क्लियर है कि दोनों इंस्टिंक्ट्स को इन्वोक करने के शेर हैं। इनमें इससे ज्यादा का सब्सटेंस नहीं है।
लेकिन ये इंस्टिंक्ट को इन्वोक करने का जो प्रोसेस है उसमें ये रोमांटिसिज्म का एक पार्ट बन जाते हैं। ये रोमांटिसिज्म जिसकी हम बात कर रहे हैं उसकी शुरुआत होती है मेनली कैटेगराइजेशन ऑफ पेंटिंग्स से। सेवनटीन्थ सेंचुरी की कुछ पेंटिंग्स हैं जिनको हम रोमांटिसिज्म से जोड़ते हैं, और फिर ये डिबेट लिटरेचर में आती है। बोथ, अ, शॉर्ट स्टोरीज हैं, पोएट्री है, नॉवेल्स हैं और ड्रामा है। ये जो तीन चार हिस्से हैं हमारे culture के, उनमें रोमांटिसिज्म का एक पीरियड कहा जाता है। और ये डिबेट की शुरुआत उससे होती है जब कुछ लोग कहने लगते हैं कि हम रियलिस्ट हैं, और ये आपस का झगड़ा कि हमारा कुछ अलग तरीका है डिपिक्ट करने का फीलिंग्स को और रियलिटी को, और दूसरे लोग कहने लगते हैं कि हम पुराने ट्रेडिशन के लोग हैं, हम रोमांटिक्स हैं। और इससे जुड़ी हुई एक पूरी डिबेट हमको दिखाई देती है जिसको हम कहते हैं कि literature for the sake of literature, poetry for the sake of poetry, painting for the sake of painting, drama for the sake of drama होना चाहिए, उसमें कोई मकसद नहीं होना चाहिए। दूसरा ग्रुप जो एमर्ज होता है एटीन्थ, नाइनटीन्थ, ट्वेंटियथ सेंचुरी में, वो ये कहता है कि literature for the sake of literature कुछ नहीं होता, painting for the sake of painting कुछ नहीं होती। तो मैं इस धड़े का आदमी हूं जो हमारे देश में पीपल्स राइटर्स एसोसिएशन की डिबेट रही या, अ, बहुत सारे शायर, लिखने वाले, ड्रामा करने वाले, फिल्म बनाने वाले जो इस पाले में थे, और दूसरी तरफ वो लोग थे जो ये कह रहे थे कि literature for the sake of literature होना चाहिए, ये नारेबाजी। तो देखते हैं नारेबाजी क्या होती है। नारेबाजी जिसको रियलिस्ट का आप नाम दे सकते हैं या रियलिज्म का नाम दे सकते हैं, वो वो लोग थे जो ये कह रहे थे कि हमारे चारों तरफ जो रियलिटी है हम उसको जैसी है वैसा डिपिक्ट करना चाहते हैं। यानी अगर पेंटिंग बनाई गई, खासतौर से यूनाइटेड स्टेट्स में एक पूरा दौर चला है जिसमें रियलिस्ट ने ये कहा कि हम पेंटिंग बना रहे हैं तो जो सामने है उसमें परफेक्शन लाने की कोशिश करेंगे, वो जैसी है उसको परफेक्ट करेंगे। अगर ह्यूमन बॉडी बना रहे हैं तो परफेक्ट ह्यूमन बॉडी होगी। अगर सीनरी है कोई दरिया के किनारे तो वो परफेक्ट होनी चाहिए जैसी दिखाई दे रही है। अगर ड्रामा कर रहे हैं तो ड्रामे में जो पात्र हैं, जो जिन, जिन कैरेक्टर्स को हम यूज कर रहे हैं, वो कैरेक्टर्स परफेक्ट रियल कैरेक्टर्स होना चाहिए, जैसा है रियलिटी वैसा हम डिपिक्ट करेंगे। इस बहस से निकलती है एक चीज जिसको रोमांटिक रियलिज्म का नाम दिया गया। रोमांटिक रियलिज्म में बहुत सारा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन इसलिए है कि गोएबल्स से लेकर के और चेखॉव तक हर तरह के लोग आपको उसमें दिखाई देते हैं जो क्लेम कर रहे हैं कि हम रोमांटिक रियलिस्ट हैं। मैं ये समझता हूं कि जितना मैंने इस डिबेट को देखा है उसमें कोई भी लिटरेचर प्रोड्यूस किया जाए, कहीं भी प्रोड्यूस किया जाए, वो रोमांटिक रियलिज्म के पैमाने पर हमेशा कहीं ना कहीं फिट किया जा सकता है। बिकॉज जब हम लिटरेचर की बात करते हैं, जब हम पोइट्री की बात करते हैं, फिल्म की बात करते हैं, तो एक तरफ हम रियलिटी को डिपिक्ट करने की कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे हैं, उससे हम बच ही नहीं सकते। चाहे हम कहें कि हम लिटरेचर प्रोड्यूस कर रहे हैं for the sake of literature, लेकिन रियलिटी के बाहर चले जाना बिल्कुल ये मेरे समझ से नामुमकिन बात है, हो ही नहीं सकता। और ये भी पॉसिबल नहीं है कि हम रियलिटी को रियलिटी की तरह से ही डिपिक्ट करके और उसको प्रेजेंट कर पाएं, क्योंकि जैसी हम जिंदगी जी रहे हैं उसको हम लोगों के सामने जब पेश करने जाते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी सब्जेक्टिविटी, हमारा इमेजिनेशन उसको एक दूसरे लेवल पर पहुंचाने की प्रक्रिया, प्रक्रिया का हिस्सा, प्रोसेस का हिस्सा बन जाता है। तो ये दोनों चीजें प्योर मेरे ख्याल में हो ही नहीं सकती। तब फिर मेरे सामने ये सवाल था कि ये रोमांटिक रियलिज्म को कैसे डिफाइन किया जाए, किस तरह से करें। तो मेरी पर्सनल डेफिनेशन है फिर एक रोमांटिक रियलिज्म की कि वो ऑब्जेक्टिव जो है आपका, जिस चीज के लिए आप लिख रहे हैं वो डिसाइड करेगा कि वो जो कुछ आपने लिखा है वो रोमांटिक रियलिज्म है कि नहीं। और एक नई दुनिया का, खूबसूरत समाज का, बेहतर इंसान का <coughs> ख्वाब अगर नहीं है तो मैं पर्सनली इसको ज़्यादातर लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे। अगर लिटरेचर में, अगर फन जिसे हम कहते हैं, वो कोई चीज़ छोटी सी प्रोड्यूस करने से लेकर के और ड्रामे तक, वो नारे से लेकर के और पोइट्री तक, अगर उसके अंदर एक नई दुनिया का, एक खूबसूरत समाज का, एक बेहतर इंसान का एक ऊंची सतह, एक ऊंचे प्लेन पर ले जाने वाला एलिमेंट नहीं है, तो मैं उसको रोमांटिक रियलिज्म नहीं मानता। और इसी लाइट में मैं उर्दू लिटरेचर की बात करूंगा। उर्दू की हिस्ट्री को अगर हम देखें तो उर्दू वर्ड, अ, उसका मतलब होता है कैंप, एंड स्पेसिफिकली उस ज़माने में यूज़ होता था आर्मी कैंप के लिए। तो नॉर्मली ऐसा लगता है कि, और बहुत सारे लोग कहते हैं, हिस्टोरियंस ऑफ उर्दू कहते हैं कि उर्दू ज़बान जो है वो कैंप की ज़बान है। जब मुसलमान उधर से आए और यहाँ फ़ारसी के साथ उन्होंने एंटर किया, तो और ज़बानों के साथ इंटरेक्शन में कैंप में बोली जाने वाली ज़बान, जहाँ बहुत सारी बोलियों का इंटरेक्शन था, वहाँ जो ज़बान डेवलप हुई वो उर्दू ज़बान है। ये एक नॉर्मल क्लासिकल समझ है जो उर्दू के बारे में खुद उर्दू वालों की और हिस्टोरियंस की बहुत ज़माने तक रही है। लेकिन इस अंडरस्टैंडिंग को लगातार चैलेंज भी किया गया है। उर्दू वर्ड को पहली बार जो इस्तेमाल किया गया है वो, अ, जहांगीर के ज़माने में किया गया है। और जो शायर हैं मुसफ़ी, बहुत बड़े शायर हैं, बड़ा नाम है उनका, पूरा नाम मुझे याद नहीं रहता इनका, हमदानी मुसफ़ी हैं। 1780 में पहला ट्रेस मिलता है उर्दू वर्ड को ज़बान के लिए इस्तेमाल करने का।
उर्दू वर्ड पहले था, एग्जिस्ट करता था, लेकिन कैंप के लिए था। कैंप के अंदर ज़बान के, के आ, को डिपिक्ट करने के लिए उर्दू लफ्ज़ का इस्तेमाल नहीं हुआ, उर्दू शब्द का इस्तेमाल नहीं हुआ है इससे पहले, कम से कम लिटरेचर में नहीं। लिटरेचर में तभी आती हैं जब उससे थोड़ा पहले शुरू हो जाती हैं चीज़ें, लोग बात करना शुरू कर देते हैं, तो मान लेते हैं कि मुसफ़ी 1780 में हैं तो शायद 1750 के आसपास इसके बारे में बात शुरू हो गई होगी कि एक नई ज़बान डेवलप हो रही है और उसको हम उर्दू का नाम दे सकते हैं। मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग जो है उर्दू के बारे में, जिसको आज हम उर्दू कहते हैं, वो ये है कि जब सीट ऑफ पावर जो हमेशा एक ऐसी लैंग्वेज इस्तेमाल करती है जो लोगों से कटी हुई लैंग्वेज हो, because that is how you create hegemony of the seat of power. तो लगातार वो एक ऐसी ज़बान इन्वेंट करती रहती है जो आम जनता की समझ में नहीं आए और आप ये कह सकें कि आप बड़े हैं, आप ज़्यादा अक्लमंद हैं, आप ज़्यादा नॉलेज रखते हैं, क्योंकि आप वो ज़बान जानते हैं। जैसे आज हिंदुस्तान में हम एक्सपीरियंस करते हैं, if you don't know English then you are an idiot. अगर इंटेलेक्चुअल हैं और इंटेलेक्चुअल बात करनी है आपको, या आपको माना जाए इंटेलेक्चुअल, बड़ा साइंटिस्ट, बड़ा पोएट, बड़ा राइटर, बड़ा हिस्टोरियन, अगर अंग्रेजी नहीं आती तो नहीं हो सकते आप। ये सिर्फ कॉलोनियल माइंड नहीं है। कॉलोनियल माइंड तो है ही क्योंकि अंग्रेजी की बात कर रहे हैं हम, लेकिन ये सिर्फ कॉलोनियल माइंड नहीं है। ये हेजिमनी हमेशा रूलिंग क्लासेस जो क्रिएट करते हैं, लैंग्वेज उसका एक पार्ट होती है, और लैंग्वेज जितनी डिफिकल्ट होगी उतने ज्यादा कंसोलिडेशन होगा हेजिमनी का। तो जब ये रूलिंग क्लास हिंदुस्तान आती है तो वो फारसी लेकर के आती है। फारसी जो कटी हुई जबान है, जिसको बोलने वाले बहुत कम हैं हिंदुस्तान के अंदर, लेकिन Delhi की सीट की हेजिमनी का एक पार्ट है पर्शियन लैंग्वेज। और जब भी ऐसी हेजिमनी क्रिएट होती है <coughs> कहीं भी, तो उसके खिलाफ आम जनता से हमेशा रिएक्शन होता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे संस्कृत के खिलाफ एक जबरदस्त रिएक्शन था। Just because there was a very sharp reaction against Sanskrit at one point of time, it was used to create hegemony of the ruling classes. और जब पर्शियन का यह हाल था तो दूसरी तरफ से रिएक्शन आना जरूरी था। लोगों को अपनी एक जबान की जरूरत थी जो फारसी के सामने खड़ी हो सके।
और ये ज़बान निकलती है पंजाब से, जो रिएक्शन है, जो पेरीफेरी पर है, जो सिंध पेरीफेरी पर है, वहाँ से, जिसको आज हम महाराष्ट्र कहते हैं, आ, वो जो सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया है, गोलकुंडा के आगे का जो इलाका है या बंगाल का इलाका है, बिहार का इलाका है, यहाँ से ये रिएक्शन धीरे धीरे उठता है। वो दौर ऐसा दौर है जहाँ कोई एक आर्मी नहीं होती है। <coughs> जब बादशाह को जरूरत होती है तो वो जगह जगह से आर्मी बटोरता है। वो कहीं यहाँ से किसी राजा से कहता है पाँच हजार भेज दो, वहाँ से कहता है दस हजार भेज दो, और कुछ उसके अपने होते हैं। और ये सब हिंदुस्तान में एक मल्टीकल्चरल सोसाइटी में जिस जगह मिलते हैं वहाँ पर ये ज़बान का पैदा होना, परवरिश होना ज़्यादा नेचुरल हो जाता है। लेकिन ये रिएक्शन है आम का, आम जनता का, अवाम का, जो पेरीफेरी पे है। और इस प्रोसेस में कभी ये ज़बान ज़्यादा करीब होती है, जिसे अपभ्रंश कहते हैं, या पंजाबी कलोकियल से के साथ साथ खड़ी बोली के साथ। जब seat of power southern part of India में जाता है तो ये तमिल, तेलुगु, मलयालम का असर लेती है। वापस अकबर के दरबार तक पहुँचते पहुँचते हम ब्रज के इलाके में चले जाते हैं, तो इसके ऊपर ब्रज का असर ज्यादा पड़ने लगता है। जो ईस्ट इंडिया है जिसे हम कहते हैं बियॉन्ड ब्रज, वहाँ से प्राकृतिक लैंग्वेजेस का असर शुरू हो जाता है। तो ये बहुत सारी जो लैंग्वेजेस हैं लोगों की, जो अवाम की हैं, आम जनता की हैं, उनसे मिलके एक जबान खड़ी होना शुरू होती है। मेरा मानना यह है कि अमीर खुसरो इस जबान को एक नई नई प्लेन के ऊपर ले जाने का रास्ता खोल देते हैं, जहाँ वो बहुत सारी लैंग्वेजेस के मास्टर हैं खुद, अरबिक, पर्शियन, संस्कृत, ये वो वगैरह वगैरह, सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया का घूम घाम के आते हैं। वो शायरी करते हैं, शायरी उससे पहले भी हो रही थी, ज़्यादातर पर्शियन में हो रही थी। लेकिन अमीर खुसरो के ज़माने के बाद का ज़माना एक लंबा अरसा है जब इसको लेजिटिमेसी नहीं मिल रही, लैंग्वेज को एज लैंग्वेज लेजिटिमेसी नहीं मिल रही।
कुली कुतुब शाह उर्दू के पहले आ, ऐसे पोइट हैं जिनका दीवान यानी कलेक्शन है। Diwan is collection of ghazals specifically, लेकिन उनकी लैंग्वेज में आज की उर्दू के ट्रेसेस नहीं मिलते। कुली कुतुब शाह 1580 से 1611 तक हैं और वली दकनी, जिन्हें ज़्यादातर लोग वली दकनी के नाम से जानते हैं, सोलह सौ सड़सठ से 1667 टू 1707, ये पहले ऐसे शायर हैं जिनकी ज़्यादातर पोइट्री में आज की उर्दू के ट्रेसेस मिलते हैं। बहुत अलग तरह की है पोइट्री, बहुत ज़बान भी बहुत फ़र्क है और इसमें बहुत कुछ आ, ये हैं गुजराती, पैदा गुजरात में होते हैं, वहाँ पलते बढ़ते हैं, लेकिन झगड़ा इस बात के ऊपर है कि ये ओरिजिनली गुजराती हैं या ये ओरिजिनली हैदराबादी हैं, उसके ऊपर आज तक मामला सेटल नहीं हो पाया। और ये अपने को क्या कहते थे वो भी सेटल नहीं हो पाया, कहीं गुजराती है कहीं। और 2002 के दंगों में पुलिस हेडक्वार्टर्स के बिल्कुल सामने जहां इनका मज़ार था वली गुजराती का, उसको ख़त्म कर दिया और उसकी जगह पे पंद्रह दिन के लिए एक हनुमान मंदिर बना दिया गया था। मंदिर खड़ा तो नहीं हो पाया था, वो हनुमान जी की फोटो वोटो रख दी गई थी और फिर वो भी हटा दिया गया, उसकी जगह के ऊपर सड़क बना दी गई। तो बहरहाल हमारा पहला उर्दू का पोइट जिसको लेजिटिमेटली हम कह सकते हैं वो Wali Dakni. Wali Dakni is a culmination of reaction against Persian poetry, because Persian poetry में गज़ल का दौर दौरा है और कोई भी उस वक्त का शायर, कुछ हैं शायर उस ज़माने में जो उर्दू में या अपभ्रंश में कर रहे थे शायरी, जिसमें ज़टल्ली हैं और बहुत सारे नाम हैं, लेकिन उनको शायर ज़्यादा आज भी तस्लीम नहीं किया जाता है और उर्दू का शायर वीक है मामला कि उसको उर्दू के साथ आ, किया जाए। पर ये सारे शायर जो हैं वो आ, एक तरफ खड़े हैं हेजिमनी ऑफ पर्शियन, और दूसरी तरफ कुछ शायर ऐसे हैं जो बिल्कुल गाली गलौच पे उतरे हुए हैं दिल्ली की सीट ऑफ पावर के खिलाफ, जिसमें ख़ास तौर से ज़टल्ली हैं। पर वो गंदगी जो है वो रिएक्शन है अगेंस्ट Delhi पॉलिटिक्स।
ये ज़्यादातर गज़ल जो अगले सौ साल तक इन्फ्लुएंस्ड है एक तरफ पर्शियन पोइट्री से, वहीं ये चैलेंज कर रही है पर्शियन पोइट्री को कि उर्दू में भी वो सारी खूबसूरती मौजूद है जो पर्शियन के अंदर हो सकती है। बहुत सारे शायर हैं जो कहते हैं कि हमारे लिए उर्दू का कैनवस इतना बड़ा कैनवस नहीं है कि हम उसमें अपनी सारी शायरी कर पाएँ, तो हम बड़े कैनवस के लिए पर्शियन की तरफ जाते हैं, जिसमें बेदिल हैं, यहीं उनका मज़ार है दिल्ली के अंदर ही, जिनको होमेज पे किया है लगातार और शायरों ने। गालिब खुद कहते हैं कि मेरे लिए काफ़ी नहीं है उर्दू। उर्दू का सबसे बड़ा शायर उन्नीसवीं सदी का, वो ये कह रहा है कि उर्दू मेरे लिए काफ़ी नहीं है, और वो लिखता है अपना थ्री फोर्थ जो पोइट्री है वो पर्शियन में कर रहा है, वन फोर्थ पोइट्री उर्दू के अंदर है, पर जो उर्दू में है वही कमाल। बहरहाल ये टसल लगातार पर्शियन के साथ चल रही है, और जब नाइनटीन सेंचुरी में एंट्री होती है उर्दू की, तो उर्दू के अंदर इतनी सकत, इतनी कैपेबिलिटी, इतनी कैपेसिटी आ चुकी है कि उसमें हायर लेवल्स ऑफ थॉट को पिरोया जा सके। इसमें यहाँ दो चीज़ें समझने की ज़रूरत है कि एक तरफ उस तरह की शायरी है जिस तरह का मैंने एक घटिया सा शेर आपको सुनाया, बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद का शेर, और दूसरी तरफ पोएट्री इंक्लूडिंग गज़ल। वैसे कसीदा, मसनवी, मरसिया, बहुत सारी फॉर्म्स हैं जो कुछ हिंदुस्तान से आई हैं और कुछ बाहर से हमने लिए हैं, पर्शियन पोइट्री से लिए हैं, अरबिक से लिए हैं, क्योंकि गज़ल का ओरिजिनल जो जो फॉर्म डेवलप होती है गज़ल की ओरिजिनल, वो पर्शियन में होती है, मीटर्स अरबिक में होती है, वो पर्शियन में आती है, और मीटर्स बहुत कम हैं उनके पास। हमने यहाँ बहुत सारे मीटर्स डेवलप कर लिए, सात आठ मीटर्स ज़्यादातर उर्दू ज़बान में इस्तेमाल होते हैं, पर ऑलमोस्ट बावन मीटर्स हैं जो लेजिटिमेट मीटर्स माने जाते हैं पोइट्री करने के लिए। गज़ल में गालिब के आते आते Mir is a turning point जो गालिब से पहले हैं, मीर तकी मीर उनका नाम है, दिल्ली के पोइट हैं, बहुत एरोगेंट हैं, नाक चढ़ी रहती है, गर्दन अकड़ी रहती है, लेकिन जो पोइट्री है उसमें पूरी पोइट्री के अंदर ये है कि मेरे ऊपर कितना जुल्म हो रहा है, हमारे ऊपर कितना जुल्म हो रहा है। पूरी पोइट्री इस तरह की है जैसे कि अब बस मीर साहब जो हैं वही लास्ट आदमी हैं जिनके ऊपर सारा बोझ दुनिया का पड़ा हुआ है। पर बहुत खूबसूरत शायर है, ग्रेट माइंड। वो ये भी पोइट्री कर रहे हैं कि ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम। ये वाला आप समझ गए होंगे मिसरा। इस कार आफाक की इस कार गहे शीशा गरी का। सेकंड लाइन ये कह रही है कि अगर तुम सांस भी लोगे तो कहीं ना कहीं उसका इंपैक्ट होगा, क्योंकि हर एक चीज दूसरी चीज से इस कॉस्मोस में, यानी यूजेस कॉस्मोस, कॉस्मोस में कनेक्टेड है। तो अगर आप ब्रीद कर रहे हैं, ब्रीद जेंटली प्लीज, बिकॉज ये जो पूरा कॉस्मोस है ये एक ऐसी वर्कशॉप है जिसमें सारी चीजें डेलिकेट है, क्रिस्टलाइन है और सारी चीजें एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। मीर ये भी लिख रहे हैं कि मीर के दीनों मजहब को पूछ तो क्या हो, उनने तो कशका खेचा, ये तिलक कशका खेचा दैर में बैठा कब का तर्क इस्लाम किया। तो जो भी ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन है उसके खिलाफ उर्दू पोइट्री ऑलमोस्ट शुरू से खड़ी हुई। खुदा के कॉन्सेप्ट के साथ लगातार झगड़ा है और ये अपनी जेनिथ पे पहुंचता है गालिब किया आकर के। All poets almost across the board are uneasy with the concept of God. वो गॉड की प्रेज में लिख रहे हैं, क्योंकि शुरुआत ही किसी भी किताब की या तो हिंदी में होती थी तो गणेश वंदना से होती थी, और अगर उर्दू में होती थी तो हमद, नात वगैरह से शुरू होती थी। आपको लिखना ही होता था, प्रोज लिखें चाहे पोइट्री लिखें, पहली चीज जो होगी किताब के अंदर ट्रेडिशनली वो या तो गणेश वंदना होगी और या फिर हमद और नात होंगी गॉड की प्रेज में। लेकिन खुद गॉड के कॉन्सेप्ट के साथ लगातार झगड़ा है, और ये सिर्फ परमिशन ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन सिर्फ और सिर्फ शायरों को देता था कि वो ब्लंटली, ब्लेटेंटली गॉड के साथ झगड़ा कर सके।
सिर्फ और सिर्फ शायरों को। उसकी वजह है मेरे ख्याल में कि शायरों को हमेशा छूट क्यों मिली रही हर लिटरेचर में। किसी भी कल्चर में आप जाइए, शायरों को एक लंबी रस्सी मिली रहती है। उसकी वजह शायद ये है कि खुद रिलीजन की और लैंग्वेज की दोनों की शुरुआत शायरी से होती है। दुनिया में बहुत कम एक्सेप्शन है किसी भी लैंग्वेज के जहां शुरुआत में शायरी ना की गई हो, लैंग्वेज के फॉर्मेटिव स्टेजेस में। फॉर्मेटिव स्टेजेस में आपको प्रोज नहीं मिलता, ज़्यादातर लैंग्वेजेस में पोइट्री मिलती है। तो वो ट्रेडिशन कि इसका कहीं ना कहीं ताल्लुक हायर फिलोसफीज के साथ है, ये ऊपर से उतरती है कहीं से, तो फिर शायर को छूट मिल जाती है। इस छूट में गालिब महारत रखते हैं, उन्होंने खूब इस्तेमाल किया है, लगातार इस्तेमाल किया है। है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम यारब, यारब इज गॉड, ए खुदा, मेरी तमन्ना का दूसरा कदम कहाँ पड़ने जा रहा है। पहला मिसरा ये कह रहा है, एक लाइन को उर्दू जबान में मिसरा कहते हैं। दूसरा मिसरा, दूसरी लाइन जो है इसकी कहती है, है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम या रब, हमने दश्त इम्का को एक नक्शे पा पाया। ये जो तेरी जमीन है, ये जो तेरा कॉस्मोस तूने बना के खड़ा किया हुआ है, हमारा तो ये एक कदम है बस, एक कदम का भी इम्प्रिंट है जहां तूने हमें भेजा है। He is invoking the biblical concept कि वहां पर सेब खा लिया था या गेहूं खा लिया था और उसके बाद निकाल दिए गए आदम साहब और वो उनको यहां फेंक दिया गया। तो गालिब इसको इस्तेमाल कर रहा है कि ये तो अभी एक कदम रखा है मैंने, तू किस चक्कर में पड़ा है भाई, तू समझ रहा है निकाल दिया वहां से हमें और किस्सा खत्म हो गया। नहीं, अभी एक कदम रखा है, जब दूसरा कदम रखेंगे तो क्या क्रिएटिविटी होगी तब तुझे मालूम भी नहीं है, अभी मालूम भी नहीं है, पता भी नहीं है। ये मुश्किल शेर आपको सुना रहा हूं गालिब का एक और। हूं गर्मिए निशाते तसव्वुर से नगमा संज, मैं अंदलीबे गुलशने ना आफरीदा हूं। पहली लाइन कह रही है कि अपने अंदर जो मेरे बाहर आई हुई है उसकी गर्मी से मैं गाने गा रहा हूं। ये एक लिटरल ट्रांसलेशन मैं करने की कोशिश कर रहा हूं। मैं ऐसा बुलबुल हूं जो अपने अंदर जो बाहर आई है उसकी गर्मी से गाने गा रहा हूं। मैं एक ऐसे बाग का बुलबुल हूं जो अभी पैदा नहीं हुआ।
मैं अंदलीब गुलशने ना आफरीदा, एक ऐसा गुलशन जो अभी पैदा ही नहीं हुआ है। ना आफरीदा का मतलब होता है जो आया नहीं है, अभी एग्जिस्टेंस में नहीं आया। What is he saying? He is saying कि तुम क्या किस चक्कर में पड़े हो, तुम ये बताते हो कि तुम, तुम सब कंट्रोल कर रहे हो यहाँ पे, वहाँ ऊपर बैठ के, ऐसा कुछ नहीं है। ये जो मेरे चारों तरफ दुनिया है ये तो अभी पैदा ही नहीं हुई है, मेरे इमेजिनेशन में है अभी तो, मैं तो उसी की गीत गा रहा हूँ, तुमसे कोई लेना देना नहीं है इस दुनिया को जो बनाई है तुमने, मैं तो उससे आगे की दुनिया की बात करता हूँ, ऐसी दुनिया जो बनी ही नहीं, तुम बना ही नहीं सकते, वो दुनिया मैं खुद बनाऊँगा। और गालिब के ऐसे लातादाद शेर, कोई एक दो नहीं। न था जब मैं तो खुदा था, न होता मैं तो खुदा होता, डुबोया मुझको होने ने, न होता मैं तो क्या होता। डायरेक्ट चैलेंज है। The notion of God, the concept of God, कि ये गॉड का कॉन्सेप्ट ये मेरी वजह से, अगर मैं नहीं होता तो तुम भी नहीं होते, तुम्हारे एग्जिस्टेंस का कोई फायदा नहीं था, वगैरह वगैरह। He is also regularly challenging organized religion and the power. बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन गालिब की एक और बड़ी बात है कि वो he is also master of double meaning, जिसमें शेर को आप कैसे पढ़ रहे हैं उस पे डिपेंड करता है कि क्या मतलब निकाला जा सकता है। हम्म, दर्द मिन्नत कशे दवा न हुआ, मेरा दर्द थैंकफुल नहीं हुआ दवा का। दर्द मिन्नत कशे दवा न हुआ, मैं ना अच्छा हुआ बुरा न हुआ। इसके दो मतलब हैं। मैं अच्छा नहीं हुआ ये बात बुरी नहीं है, क्योंकि अगर अच्छा हो जाता तो मेरे दर्द को दवा का थैंकफुल होना पड़ता, राइट? मैं ना अच्छा हुआ बुरा ना हुआ। और दूसरा मतलब है कि क्योंकि मैं बुरा नहीं, अच्छा मतलब मेरा दर्द जो है वो उसका मैं थैंकफुल नहीं हुआ तो मैं अच्छा भी नहीं हुआ, बुरा भी नहीं हुआ, कोई फर्क ही नहीं पड़ा मेरी हालत पे। तो गालिब ये लगातार खेल लफ्ज़ों के साथ करते रहते हैं। मुश्किल शायर हैं, इसलिए और ज़्यादा मैं उनके आ, वो नहीं दे रहा। पर अब अंग्रेज़ों का दौर शुरू होता है और अंग्रेज़ बहुत जल्दी रियलाइज़ कर लेते हैं कि हमको हिंदुस्तान में it's not like Africa and specially sub Saharan Africa, it's a highly developed culture, जहाँ music है, जहाँ लिटरेचर है, जहाँ पोइट्री है, जहाँ प्रोज है, जहाँ डिबेट्स हैं ऑन फिलॉसफी। तो ज़रा मुश्किल है इनके साथ उस तरह बिहेव करना जिस तरह अफ्रीका या लैटिन अमेरिका के साथ वो बिहेव कर रहे थे। So the first phase of their coming to India could be probably read as when they want to understand. और उसमें फोर्ट विलियम कॉलेज एक वो बनाते हैं कैलकाटा में, जहां पर बहुत सारा ट्रांसलेशन वर्क शुरू होता है, <coughs> कोडिफिकेशन होता है, ट्रांसलेशन होता है और उसके साथ साथ नया लिटरेचर प्रोड्यूस करने की भी गुंजाइश रखी जाती है। उनकी प्रॉब्लम ये होती है कि वो समझ नहीं पाते शुरुआत के पीरियड में कि अब यहाँ की ये बहुत सारी फारसी वाली जो लैंग्वेज है इसका क्या करें। कुछ लोग देवनागरी में लिखते हैं, उसमें कुछ थोड़ी सी फ़र्क लैंग्वेज है। जगह जगह अलग अलग दो तीन हज़ार, हमारे तो प्रेसिडेंट साहब ने कहा एक सौ कुछ है ना लैंग्वेजेस आज, एक हज़ार ही है कुछ ऐसे ही, सो तीन साढ़े तीन हज़ार डायलेक्ट्स, इनका क्या करें? So they want to categorize in the initial period. Now in this categorization they categorize a language which is written in Persian script as Urdu. Literature के अंदर उर्दू जबान के हिंदवी, हिंदी, उर्दू मुअल्ला, देहलवी, रेख्ता, ये सारे नाम मिलते हैं, उर्दू नहीं मिलता है। आम लोग इसको हिंदी के नाम से जानते हैं। पर्शियन है और हिंदी, और हिंदी ज्यादातर फारसी रस्मुल खत में लिखी जाती है। ज्यादातर औरतों के लिए और हिंदू औरतों के लिए जो स्क्रिप्ट है वो देवनागरी। लैंग्वेज का नाम है हिंदी, लिखी वो जा रही है ज्यादातर पर्शियन स्क्रिप्ट के अंदर। इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन और कोई डिवीजन नहीं। आप इसमें फारसी के अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसमें अरबिक के, टर्की जहां का असर है लेकिन वहां से अल्फाज नहीं लिए हैं, उर्दू वर्ड भी टर्की, टर्किश वर्ड है। ज्यादातर जो कुछ लिखा जा रहा है अलग-अलग रीजन्स में, उनमें असर है अलग-अलग ज़बानों का, कहीं पर ब्रज भाषा का है, कहीं पर संस्कृत का है, कहीं पर किसी और का है। तो एसिमिलेशन हो रहा है, जगह-जगह अलग-अलग ज़बानें हैं, लिख रहे हैं आप फारसी रस्मुल ख़त में। और फारसी रस्मुल ख़त और उर्दू के अल्फ़ाबेट्स में इतना ही फ़र्क है कि कुछ ज़बानें, कुछ साउंड्स ऐसी हैं जो पर्शियन में नहीं हैं, उनके यहाँ हार्ड ना है, हमारे यहाँ सॉफ्ट ना भी है, तो उसके लिए एक अल्फ़ाबेट ऐड कर दिया गया। हमारे यहाँ हे अलग तरह का था, उसके लिए कुछ एक अल्फ़ाबेट ऐड कर दिया गया। ड़े साउंड जो है नहीं थी, उसके लिए एक अल्फ़ाबेट ऐड कर दिया। इस तरह से पांच सात अल्फ़ाबेट ऐड करके फारसी रस्मुल ख़त हमने अपना बना लिया। सिंधी में भी वही इस्तेमाल किया, थोड़ी सी फॉर्म अलग है, पर सिंधी लैंग्वेज भी उसी में ही लिखी जाती थी। डिवाइड नहीं है, उर्दू हिंदी डिवाइड नहीं है, राइट? और मैं समझता हूं कि दोनों लैंग्वेज फर्क नहीं है। उर्दू और हिंदी लैंग्वेज डिवाइड को बहुत जल्दी डिवाइड क्रिएट करने के बाद अंग्रेज़ों ने इसका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। उनकी समझ में आ गया कि अब हमें इसके अराउंड पॉलिटिक्स करनी है और हम कर सकते हैं। उर्दू को मुसलमानों की ज़बान डिक्लेयर कर दो और हिंदी को हिंदुओं की ज़बान डिक्लेयर कर दो, और इसमें लिटरेचर प्रोड्यूस करवाओ अब अलग-अलग लोगों का। तो प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है बिहार में। बिहार में हिंदी एक लैंग्वेज खड़ी की जाती है सबसे पहले उस एरिया के लिए, लेकिन 1838 के आसपास ही फारसी को ख़त्म कर दिया जाता है एज ऑफिशियल लैंग्वेज। उर्दू और इंग्लिश ये दोनों ऑफिशियल लैंग्वेज बन जाती है। ये अठारह सौ सत्तावन से पहले की बात है।
राइट? ये ये एक बड़ा चेंज है, मतलब ऑफिशियल लैंग्वेजेस जिनको अब अंग्रेज कह रहे हैं उसमें उर्दू है और इंग्लिश है। इस के बाद जब अठारह सत्तावन होती है तो यहां से क्या फरमान जारी होता है? फरमान यह जारी होता है कि जितने भी ऑफिशियल अब रिकॉर्ड्स रखे जाएंगे वो दोनों स्क्रिप्ट में रखे जाएंगे, उर्दू और हिंदी स्क्रिप्ट में। अंग्रेज क्या कर रहे हैं? उर्दू को फारसी के खिलाफ खड़ा कर रहे हैं, हिंदी को उर्दू के खिलाफ खड़ा कर रहे हैं, इंग्लिश लैंग्वेज इंपोज कर रहे हैं, और उन्हें यह मालूम है कि इसके खिलाफ रिएक्शन आएगा तो उर्दू को ऑफिशियल लैंग्वेज। एक तरफ पिटाई हो रही है मुसलमानों की, उनको रिस्पॉन्सिबल ठहरा रहे हैं कि अठारह सत्तावन इन्होंने किया था, हिंदू अच्छे हैं, ठीक है। इसके बावजूद कि सिर्फ दिल्ली नहीं बल्कि अवध की फौज में हर एक मुसलमान पे तीन हिंदू हैं, उसके बावजूद मुसलमान गड़बड़ हैं, हिंदू ठीक है। तो ये डिवाइड क्रिएट करने की कोशिश जो है वो बहुत लेवल्स पे कर रही है, इसमें खास तौर से जबान का इस्तेमाल हो रहा है। अठारह सौ सत्तावन के बाद हमारे जो लीडरशिप है वो बहुत कंफ्यूज्ड है, पिटाई हो चुकी है बहुत जोर से, टेरर है बिल्कुल, कब किसको चढ़ा दिया जाएगा सूली के ऊपर नहीं मालूम, किसी को बख्शा नहीं जा रहा है। तो अब क्या करें? तो जो इस पीरियड में शायर उठ रहा है, खास तौर से उर्दू जबान का, इंक्लूडिंग इकबाल, इकबाल के यहाँ कंफ्यूजन ज़रूरत से ज़्यादा है फिलोसॉफिकल लेवल के ऊपर। वो एक तरफ तो ये कह रहा है कि उठो, अब बस बहुत हो गया, राइट। दूसरी तरफ वो अंग्रेजों के करीब जाने की भी कोशिश कर रहा है, उनसे सीखने भी की, की भी कोशिश कर रहा है। तो वो आपको कंफ्यूजन दिखाई देता है, मॉडर्निटी की बात भी कर रहा है। इकबाल बड़े शायर हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन बहुत कंफ्यूज्ड शायर हैं मेरे हिसाब से।
हम लोग कहा करते थे कि अगर कोई डिबेट हो रही है तो आप इकबाल के शेर से चाहे फेवर में बोल रहे हो चाहे अगेंस्ट बोल रहे हो, शुरू आप इकबाल के शेर से कर सकते हैं। तो उन्होंने जवाब, शिकवा लिखा एक। शिकवा यह था कि मुसलमानों की हालत बहुत बुरी है, तुम अल्लाह मियाँ क्या कर रहे हो, मतलब ये क्या तरीका है, हमने तुम्हारे लिए यहाँ गए वहाँ गए, दी अजानें कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, वगैरह वगैरह, बहुत लंबी है। और फिर कह रहे हैं जहाँ तेरा है या मेरा, मतलब तू संभाल यार, मतलब हमारी इतनी बुरी हालत कर दी, हमने इतना तेरे लिए दुनिया में इतनी कुर्बानियां दी, तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है। ये उन्होंने लिख दिया। मुल्ला दो हिस्सों में बट गए। एक हिस्सा ऐसा था मुल्लाओं का जिन्होंने कहा आप बात कैसे कर रहे हैं अल्लाह मियाँ से, तू कह तड़ाक करके, और ये क्या क्वेश्चन कर रहे हैं आप सारा कि तुम रिस्पॉन्सिबल हो हमारी इस बुरी हालत के लिए, तुम ठीक करो, तुम संभाल लो अपनी दुनिया को वगैरह वगैरह। ये ये कोई मुसलमान नहीं करना चाहिए किसी भी शायर को। उन्होंने फिर जवाबी शिकवा लिखी प्रेशर में आके, अल्लाह मियाँ का एक्सप्लेनेशन कि भाई तुम खुद रिस्पॉन्सिबल हो अपने हालात के लिए। तो एक तरफ ये सोच है जो समाज के अंदर है कि हम खुद रिस्पॉन्सिबल हैं अंग्रेज जो आए हैं उनकी, उनके दमन का, और दूसरी तरफ यह है कि उठ खड़े हो। ये दोनों चीजें साथ साथ चल रही हैं। इनमें अल्टीमेटली जीत उस पे होती है कि उठ खड़े हो, तुम जिम्मेदार नहीं हो। अंग्रेज हैं, इंपीरियलिज्म है, और साथ में आ, ये सारा दमन जो है वो स्ट्रक्चर का पार्ट है। ये कॉन्शियसनेस सबसे पहले उर्दू जबान की शायरी में 1920-25 के आसपास आनी शुरू होती। इसमें बहुत सारे शायर हैं, हाली हैं, फ़ानी बदायूनी हैं, बहुत सारे शायर हैं। गज़ल अभी भी डोमिनेट करती है, पर इकबाल के बाद नज़्म उभरना शुरू हो जाती है। बिल्कुल शुरू का पीरियड जो वली दकनी से पहले का पीरियड है वो नज़्म का पीरियड है, और उसके बाद फ्रीडम मूवमेंट का पीरियड उर्दू शायरी में नज़्म का पीरियड का उठना है। नज़्म और गज़ल में मैं बता दूं कि क्या फ़र्क होता है। गज़ल में दो लाइनों में कंप्लीट मतलब होते हैं, और जो नेक्स्ट दो लाइनें हों उसमें पहले वाले से कोई लेना देना होता नहीं उसका।
हम्म, क्या लें, फानी बदायूनी को ले लेते हैं। बना लेता है मौजे खून दिल से एक चमन अपना, वो पाबंदे कफस जो फितरतन आज़ाद होता है। एक ऐसा पंछी जो हमेशा आज़ाद रहता है फितरतन, इंट्रिंसिकली अगर आज़ाद रहने वाला है तो वो पिंजड़े के अंदर भी एक अपने लिए चमन, मिडोस क्रिएट कर लेता है। ये गज़ल के बीच का एक शेर है और आखिरी शेर है, ये क्या कहते हो फानी से कि तेरी मौत आई है, तुम उस नाकाम के दिल से जो पूछो जिंदगी क्या है। राइट? इन दोनों में फॉर्म तो गज़ल की है, शेर हैं, काफिया और रदीफ है वगैरह वगैरह, मीटर सेम होना चाहिए, ये सब कुछ है, लेकिन कंटेंट के हिसाब से कोई लेना देना नहीं है आपस में, राइट? गज़ल ऐसी होती है। नज्म में कंटेंट का एक सिलसिला होता है, आप कहानी सुनाते हैं पूरी की पूरी। तो ज्यादातर बड़े शुअरा जो थे शायर, वो गज़ल तक अपने को सीमित रखते थे। कभी-कभी कह देते थे मसनवी, कसीदा, ये वो, जहां कहानियों का दौर। आ, इसे ले लेते हैं कि एंटी वॉर एक पोइम है, टैंक आगे बढ़ें के पीछे हटें, कोख धरती की बांझ होती है, एक लाइन है। फतेह का जश्न हो कि हार का सोग, जिंदगी मैयतों पर रोती है। उसकी अगली लाइन, इसलिए ऐ शरीफ इंसानों, जंग टलती रहे तो बेहतर है, आपके और हमारे आंगन में शम्मा जलती रहे तो बेहतर है। ये पूरी कहानी है, एक, एक ही कहानी है। मैं नज्म पे और अभी आता हूं। तो गज़ल और नज्म में ये फर्क है। नज्म की शुरुआत, नज्म की सुप्रीमेसी और, और चैलेंज गज़ल के लिए पैदा होता है ट्वेंटी सेंचुरी की ऑलमोस्ट सेकेंड दहाई के आसपास। इसमें बड़े शायर निकलना शुरू होते हैं जो अपनी बात के लिए बड़ा कैनवस चाहते हैं, उनको पूरी बात समझानी है, लोगों तक पूरा मैसेज पहुंचाना है, सिर्फ रेफरेंसेस नहीं करने, सिर्फ एक ख्याल को टच करके नहीं छोड़ना है जो गजल में होता है, यहां पूरी की पूरी बात कहनी है। तो बहुत सारे शायर हैं जो नज्म के शायरों के नाम से जाने जाते हैं। यही पीरियड है जब हम कह सकते हैं कि romantic realism clubbed with revolution मौजूद है, जहां आम जनता की जिंदगी की बात की जा रही है, जहां हम नारों को एक खूबसूरत, very emotional, touching the finer senses, तक पहुंचा रहे हैं। जो फिलोसॉफिकल बेसिस है उसको लोगों को कम्युनिकेट करने की थ्रू पोएट्री कोशिश कर रहे हैं। इसमें जोश है बड़े सीनियर शायरों में उस वक्त के, आ, बहुत बड़ा नाम है रघुपति सहाय फ़िराक गोरखपुरी का, जो ज़्यादातर गज़ल के शायर हैं, लेकिन नज़में जब लिखते हैं तो बहुत खूबसूरत लिखते हैं और बड़ी कंटेंट से भरी हुई नज़में हैं। और इनके बीच में एक यंग शायर है मजाज लखनवी। मजाज लखनवी या उनके आसपास हैं अख्तरुल ईमान हैं, वामिक चांदपुरी हैं, जो इस तरह की चीज़ों पे बाद में लिख रहे हैं। जिन हाथों ने मोती रोले आज वही कंगाल रे साथी, भूखा है बंगाल रे साथी, भूखा है बंगाल। 1942 की बात कर रहा हूँ। ये नॉर्दर्न इंडिया में एक स्टैंडर्ड नज्म थी जो लोग चंदा मांगने जा रहे थे 42 के ड्राउट के बाद, जब पचास हज़ार लोग मरे थे, भूख से मर गए थे बंगाल में ख़ास तौर से। और यहीं साहिर लुधियानवी लिख रहे हैं कि पचास लाख फसुर्दा सड़े गले ढांचे निज़ाम ज़र के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं। उनकी भी लंबी नज़्म है। This is the period when the communist movement is also taking a very aggressive shape. और uh, सरमायादारी या बोल लरियो धरती बोल, राज सिंहासन डावा डोल, क्या फरंगी क्या तातारी, आंख बची और बरछी मारी, कब तक ये सरमाए के धंधे, कब तक ये सरमायादारी, बोल लरियो धरती बोल, राज सिंहासन डावा डोल। डायरेक्ट मैसेज है जनता को अगेंस्ट ब्रिटिश राज। और सारे सरमायादार सब एक जैसे हैं, क्या अफरंगी क्या तातारी, आंख बची और बर्छी मारी, कब तक ये सरमाए के धंधे, कब तक ये सरमायादारी, बोल अरियो धरती बोल। या उनकी एक नज्म है, कलेजा फुक रहा है और ज़बां कहने से आ रही है, बताऊं क्या तुम्हें क्या चीज़ ये सरमायादारी है। जिधर चलती है बर्बादी के सामा साथ चलते हैं, नहुसत हम सफ़र होती है, शैतान साथ चलते हैं, ये अक्सर लूट कर मासूम इंसानों को राहों में, खुदा के जमजमे गाती है छुपकर खानकाहों में, ये डायन है भरी गोदों से बच्चे छीन लेती है, वगैरह वगैरह। और आखिर में होप है इसमें कि उठाओ आंधियाँ, कमज़ोर है बुनियाद काशाना। ये क्राइसिस में है अब, और अब आंधी उठाने की ज़रूरत है। तो इनको बहुत सारे हमारे जो शायर वगैरह हैं, पॉलिटिशियंस हैं, वो इनको कह रहे हैं ये नारेबाजी है। लेकिन ये रोमांटिक रियलिज्म की बेहतरीन मिसालों में से, जहाँ एक नई जिंदगी, नए समाज, नए इंसान का ख्वाब है, जहाँ ये कहा जा रहा है कि जो सिस्टम है अभी, इसको अपने चारों तरफ देखो, ये सड़ा गला सिस्टम है और कहीं से स्ट्रगल करके ही उम्मीद निकलेगी। इसमें फैज़ की मास्टरी है। फैज़ अहमद फैज़ एक और बड़ा शायर है जो हिंदुस्तान से शुरुआत करता है और पाकिस्तान चला जाता है। फैज़ अहमद फैज़ के बारे में मैंने लिखा था कि listening to the Faiz to Faiz is also a subversive activity, because Pakistan में नैयरा नूर ने फैज़ अहमद फैज़ को गाया, पचास हज़ार लोगों का मजमा था और उनमें से ज़्यादातर लोग जिन्होंने सुना वो अरेस्ट कर लिए गए अगले दिन। क्यों होता है ऐसा? सवाल यह है कि फैज़ लंदन में बैठे हैं, उन्होंने कोई नज्म लिखी है, गा रही हैं नैयरा नूर, सुनने वाले बैठे हुए हैं एक हॉल के अंदर, तो क्यों तुम तुम क्यों पकड़ के बंद कर रहे हो, और वो भी सुनने वालों को? सो आई थिंक कि the fascist, the reactionaries and those who want to control human beings and human mind know the potential of ideas, know the potential of poetry and music, drama and film and art forms, that how subversive they can be. That is where the main struggle starts. And then it spreads. So they are scared of, उनको डर लगता है जब कोई शायर एक नज्म लिख करके सर्कुलेट करता है, उन्हें ज़्यादा डर लगता है शायद। एक छोटे डेमोन्स्ट्रेशन के मुकाबले में एक नज्म जो है वो कहीं ज़्यादा घातक साबित हो सकती है, क्योंकि वो उसे डेमोन्स्ट्रेशन को एकदम से एनलार्ज कर सकती है, कॉन्शियसनेस बदल सकती है। फैज़ क्या कर रहे हैं? फैज़ उन शायरों में से हैं जो ट्रेडिशन को इसके सर पे खड़ा कर देते हैं, हर ट्रेडिशन को। बहुत ट्रेडिशनल शायरी है फैज़ की, डूबी हुई शायरी है ट्रेडिशन में, उर्दू का ट्रेडिशन जो 300 साल का है। इंतसाब नज्म है जो जिसका मतलब होता है डेडिकेशन। डेडिकेट किसे कर रहे हैं वो? अपनी पोइट्री।
रेलबानों के नाम, तांगे वालों के नाम, कारखानों के भोले जियालों के नाम, वालिए मासिवा फिलर्स दहका के नाम। दहका इज किसान। और उससे पहले क्या लगा रहे हैं? वालिए मासिवा फिलर्स दहका। ये अरबिक से उठाया हुआ एक सेंटेंस है, जिसका मतलब ये है कि भगवान का नायब जो इनहेरिटन इनहेरिटर ऑफ नथिंग है, ऐसा जिसके पास कुछ नहीं, जिसकी बेटी को डाकू उठा ले गए, और फिर उन औरतों के नाम जिनके बदन रियाकार सेजों पे सच सच के उकता गए, उन भोले बच्चों के नाम जो हाथ के ऊपर अपने दिए लेकर के गए और उन्हें यूनिवर्सिटीज़ में अंधेरा ही मिला, वगैरह वगैरह। ये टोटल सबवर्शन है डेडिकेशन का, बिकॉज डेडिकेशन तो इससे पहले पूरी रिवायत ये है कि आप बादशाह को करते हैं, आप अपने उस्ताद को करते हैं, आप खुदा को करते हैं, आप तरह तरह की और अथॉरिटीज़ को करते हैं। ये कैसे हो सकता है? उर्दू के ट्रेडिशन का क्लर्कों का वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। क्लर्कों का वर्ड उर्दू का वर्ड नहीं है भाई, कोई वर्ड नहीं है उर्दू में क्लर्कों। रेल बानो नया वर्ड बना रहे हैं ड्राइवर के लिए, पोस्टमैनो नहीं है वर्ड उर्दू के अंदर। पंजाबी से ले रहे हैं कटरियों, कटरियों के नाम। तो फैज जो है वो टोटल सबवर्जन के मास्टर है। तो पहली बात तो ये कि दुआ लिखते हैं, वो बीच में नहीं डालते, बीच में डालते हैं, शुरू में नहीं डालते। और दुआ क्या है? आइए हाथ उठाएं हम भी, हम जिन्हें रस्म दुआ याद नहीं, हमें याद ही नहीं है, हम जिन्हें सोज मोहब्बत के सिवा कोई बुत कोई खुदा याद नहीं। तो ये दुआ जो है वो ट्रेडिशन को अपने सर पे खड़े करने वाले बात है, उल्टा करके कि वहां प्रेज ऑफ गॉड में लिखी जा रही है लगातार, यहां ये कि हमें गॉड से कोई लेना देना ही नहीं। आइए अर्ज गुजारें कि निगारे हस्ती जहर इमरोज में शीरीनिए फरदा भर दे। आइए ये दुआ करें कि आज का जो जहर है उसके अंदर आने वाले कल की खूबसूरती भर जाए। वो जिन्हें ताब गराबारी अय्याम नहीं, उनकी पलकों पे शबो रोज़ को हल्का कर दे। जो सह नहीं पा रहे हैं जुल्म रोज़ का, रोज़ का जो चक्कर है उसका जुल्म नहीं सह पा रहे हैं, उनकी पलकों पे शबो रोज़ को, रात दिन को हल्का कर दे।
जिनका दी कस्ब रिया है उनको हिम्मत कुफ्र मिले, जुर्रत तहकीक मिले। जो लोग झूठे मजहब के पीछे दौड़ रहे हैं उन लोगों को क्वेश्चन करने की, प्रोब करने की हिम्मत मिले। मैं बहुत सारी उठाता रह सकता हूं और फैज़ के ऊपर एक अलग लेक्चर हो सकता है, But the point that I am trying to drive home is कि फैज़ पूरे ट्रेडिशन को यूज करके उसे सबवर्ट करने वाला शायर है और नई थॉट जो है उनको किस तरह से ट्रेडिशनल पोएट्री के बीच में डाला जा सकता है, इसकी मास्टरी हासिल है। अब किसी लैला को भी इकरार महबूबी नहीं, प्योर लव पोएट्री। अब किसी लैला को भी इकरार महबूबी नहीं, इन दिनों बदनाम है हर एक दीवाने का नाम। शेर काय पे कह रहे हैं? अरेस्ट हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, जो प्रोग्रेसिव सेक्शन है उसके ऊपर आफत आई हुई है और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, जो डर के भाग रहे हैं और कह रहे हैं हमारा तो कोई एजिटेशन वगैरह से लेना देना ही नहीं है। लगता ऐसा है कि ये लव पोएट्री है। अब किसी लैला को भी इकरार महबूबी नहीं, इकरार का मतलब होता है ओन करना। अब लैला महबूब बनने को तैयार नहीं है। क्यों? इसलिए ये आजकल हर एक दीवाने का नाम बदनाम हो चुका है। तो क्योंकि पकड़ धकड़ चल रही है वहां पर, इसलिए अपने अपने रिश्ते तोड़ रही हैं सारी लैलाएं जो हैं। फैज़ की एक नज़्म है जो मुझे बहुत देर से समझ में आई। मुझे फैज़ जब मैं सातवीं आठवीं क्लास में था तो लैंग्वेज की खूबसूरती की वजह से याद हो गए थे, लेकिन सैकड़ों बार मेरे ख्याल में रिपीट करने के बावजूद ये नज़्म मेरी समझ में नहीं आई थी। And it revealed itself on me suddenly one day when I was reciting. And I still remember the room. I was reciting to a friend of mine in IIT Delhi, उसके कमरा भी मुझे याद है, सेटिंग याद है, वगैरह वगैरह, because it was a major turning point in my life as I understood Faiz. नज्म है, गर मुझे इसका यकीन हो मेरे हमदम मेरे दोस्त।
गर मुझे इसका यकीन हो मेरे हमदम मेरे दोस्त, तेरे चेहरे की उदासी तेरे सीने की जलन मेरी दिलजोई मेरे प्यार से मिट जाएगी। गर मेरा हर्फ तसल्ली वो दवा हो जिससे जी उठे फिर तेरा उजड़ा हुआ बेनूर दिमाग, तेरी पेशानी से धुल जाएं ये तजलील के दाग। यूं ही गाता रहूं गाता रहूं तेरी खातिर, गीत बुनता रहूं बैठा रहूं तेरी खातिर। Pure love poetry, right? तुझसे मैं हुस्न मोहब्बत की हिकायात कहूं, कैसे मगरूर हसीनाओं के बर्फाब से जिस्म गर्म हाथों की हरारत से पिघल जाते हैं, कैसे गुलची के लिए झुकती है खुद शाख गुलाब, किस तरह रात के ईवान महक जाते हैं। यूं ही गाता रहूं गाता रहूं तेरी खातिर, गीत बुनता रहूं बैठा रहूं तेरी खातिर। Pure love poetry. पर मेरे गीत तेरे गम का मदावा ही नहीं, गीत नश्तर तो नहीं मूनिसो गमख्वार सही। दोस्त और गम बटाने वाला, गीत नश्तर तो नहीं मूनिसो गमख्वार सही। नश्तर is pierce, right? Please focus on these lines now, they are the culmination of the whole thing that Faiz wanted to say. गीत नश्तर तो नहीं मूनिसो गमखार सही, तेरे आजार तेरी एलमेंट, तेरे आजार का चारा नहीं, दवा नहीं, नश्तर के सिवा। तेरे आजार का चारा नहीं नश्तर के सिवा। और ये सफ़ाक मसीहा, मसीहा is doctor, सफ़ाक is merciless, merciless doctor. तेरे आजार का चारा नहीं नश्तर के सिवा, और ये सफ़ाक मसीहा मेरे कब्जे में नहीं। दो जहां के, एक ये एक ऊपर वाला, दो जहां के किसी ज़ीरूह के कब्जे में नहीं, हाँ मगर तेरे सिवा, तेरे सिवा, तेरे सिवा। It was extremely difficult poem to understand, but it has all the beauty of Urdu literature. The words that have been used, the meter that has been used is one, one of the most beautiful meters. और फैज़ साहब इसको बहुत बुरा पढ़ते थे, मैं बहुत अच्छा पढ़ रहा हूँ। फैज़ साहब सारी अपनी नज़मों को बुरा पढ़ते थे।
पोएम क्या कह रही है? पोएम ये कह रही है कि ए मेरे दोस्त, वर्किंग क्लास, मजदूर, किसान, मैं एक पोएट हूं, मैं तेरा दोस्त हूं, मैं तेरे लिए ये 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 ये, ये चीजें कर सकता हूं, और क्यों ही गाता रहूं बैठा रहूं तेरी खातिर, गीत बुनता रहूं बैठा रहूं तेरी खातिर, ये तो मैं कर सकता हूं, लेकिन मेरे गीत तेरे दुख को खत्म नहीं कर सकते, बांट सकते, खत्म नहीं कर सकते। So revolution has to be brought by the working class. I belong to middle class. That's a Marxist formulation. और ये इतनी खूबसूरती के साथ रोमांटिक रियलिज्म की मेरे ख्याल में सबसे खूबसूरत मिसालों में से एक मिसाल बन जाती है। तो फैज़ पे और ज़्यादा वक्त ना लगा करके मैं कुछ एग्जाम्पल साहिर लुधियानवी की देता हूँ आपको। साहिर लुधियानवी एक ऐसा शायर है जो अपने को कहता था कि मैं शायर नहीं बनना चाहता बड़ा, मैं लिरिसिस्ट बनना चाहता हूँ। पर मेरे ख्याल में उर्दू का बहुत बड़ा शायर है वो, इसलिए कि इससे पहले कोई शायर इतनी खूबसूरती से डेफिनेशंस का शायर नहीं बन पाया। डेफिनेशंस से मतलब है मेरा ये कि मिनिमम वर्ड में शायर, हर शायर बात करने की कोशिश करता है, लेकिन यही कैरेक्टरिस्टिक्स है जो डेफिनेशंस की होती है, right? To every action there is equal and opposite reaction. Minimum words में आप एक किसी कॉन्सेप्ट को डिफाइन करते हैं। साहिर लुधियानवी इसका मास्टर है, रोमांटिक रियलिस्ट है और इस चीज का खास तौर से मास्टर है। टैंक आगे बढ़े के पीछे हटे, कोख धरती की बांझ होती, फतेह का जश्न हो के हार का सोग, जिंदगी मैयतों पर होती। मिनिमम वर्ड्स के इस्तेमाल से इतनी खूबसूरत anti war poem, anti war sentiment express करना मुश्किल काम। चाहे आगे बढ़ेंगे टैंक, चाहे पीछे हटेंगे, कोख तो धरती की बांझ होगी ही होगी। काहे का जश्न मना रहे हो भाई, जिंदगी तो मैयतों पर हो रही है। जीत गए पाकिस्तान के खिलाफ या पाकिस्तान जीत गया हिंदुस्तान के खिलाफ, मरेंगे तो दोनों तरफ लोग, तो उन मैयतों का जश्न मना रहे हो। इसलिए शरीफ इंसानों, जंग टलती रहे तो बेहतर है। हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के खिलाफ, अगर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही। अगर स्ट्रगल करना जरूरी है, यहां जंग का मतलब अलग है।
ये चीज कहना इतने कम वर्ड्स में मुश्किल है और ये क्लैरिटी होना। जालिम को जो ना रोके वो शामिल है जुल्म में, कातिल को जो ना टोके वो कातिल के साथ है। Clear position, clear philosophical position कि यू कांट बी न्यूट्रल। अगर आप न्यूट्रल कह रहे हैं अपने को तो आप या इसके साथ हैं या इसके साथ हैं। जालिम को जो ना रोके वो शामिल है जुल्म में, कातिल को जो ना टोके वो कातिल के साथ है।